नमस्कार स्टूडेंट्स, हिंदी में हम सिक्स चैप्टर पढ़ रहे हैं, सॉरी सिक्सटीन पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है एक और जन्मदिन। कल हमने वीडियो में पढ़ा कि लेखक के एक मित्र का जन्मदिन फर्स्ट अप्रैल को होता है, लेकिन कोई उसके जन्मदिन की जो पार्टी के लिए इनवाइट करते थे, उनको बुलाते थे, तो कोई मानने को तैयार नहीं था, क्योंकि सब लोगों को ऐसे लगता था कि वो उन्हें अप्रैल फूल बना रहे हैं। हाँ, तो ये लास्ट हमने ये पढ़ा। आज हम पढ़ेंगे इस चैप्टर के नए टॉपिक। लोग आए और उनका जन्मदिन मनाया गया। मतलब लास्ट में हमने ये कि रिक्वेस्ट करके बताते थे कि आपको कंपलसरी आना है, हम झूठ नहीं बोलते हैं, हाँ, आपको हम परेशान नहीं करते हैं, रियल में इनका जन्मदिन है और उनको आप सबको आना है। तो फिर लोग आए और उनका जन्मदिन मनाया गया। एक नेता 29 फरवरी को पैदा हो गए। उनका जन्मदिन चार साल में एक बार आता है। वह हर साल 28 फरवरी को उदास रहते हैं, हाय हाय करते हैं, क्या दुर्भाग्य है, एक दिन पहले पैदा हो जाता या एक दिन बाद। लोग हर साल वर्षगांठ मनाते हैं और मैं देखता ही रह जाता हूँ। एक नेता थे, उनका ना उनका बर्थडे ट्वेंटी नाइन फरवरी को आता था, लेकिन वो हमेशा उदास रहते उदास ही रहते थे, क्योंकि चार साल के बाद वो आता है, लीप ईयर होता है इसलिए। तो उनको वो अपने इस दिन के लिए दुर्भाग्य मानते थे खुद को कि ये तो मेरा दुर्भाग्य है, या तो ट्वेंटी एट को पैदा होता या तो फर्स्ट मार्च को पैदा होता, तो क्या फ़र्क पड़ता है ऐसे। और फिर वो हमेशा अपने आप को कोसते रहते थे कि बाकी सारे लोग हर साल अपना जन्मदिन मनाते हैं, लेकिन मैं सबको देखता ही रहता हूँ। इधर पिछले साल से मेरे अभिनंदन की बात चल रही है। लोग कहते हैं काफ़ी साल लिखते हो गए, अब आपका अभिनंदन जरूर करेंगे। ये पेशेवर अभिनंदन करता होते हैं। अभिनंदन करना एक धंधा भी होता है। हाँ, अगर कोई आगे बढ़ता है, हम जिसको सम्मान देना चाहते हैं, हम उनको उनका सम्मान करना चाहते हैं, या तो शॉल पहना के, या तो उसको कुछ मोमेंटो गिफ्ट करके, या कुछ प्रमाण पत्र दे के। हाँ, तो लेखक कई सालों से लिख रहे थे, तो उनके सर्कल वाले, आसपास वाले जो थे, वो ऐसे करना कहते थे कि हम आपका अभिनंदन। पेशेवर मतलब उन लोगों का काम यही होता है कि सबका ऐसे सम्मान करना। वो उनका वो हमेशा वो देखते ही रहते थे कि अभी हम इतने लोगों का सम्मान, मतलब उनका एक पेशा हो गया था, धंधा हो गया था ऐसे।
चंदा जमा होता है, खाया जाता है। पास के एक शहर की घटना है, क्योंकि जब ऐसे फंक्शन रखते हैं तो उसके लिए वो चंदा इकट्ठा करते हैं कि आज हमें इस व्यक्ति के लिए ये काम करना है। तो फिर क्या होता था, एक धंधा हो जाता था, क्योंकि जो दाता होते थे वो उनके हिसाब से पैसे देते थे, फिर जितना खर्च होता था वो करते, बाकी का सब आपस में बांट लेते हैं। तो ये एक धंधा हो गया था। पास के एक शहर की घटना है, एक वयोवृद्ध समाज सेवी के अभिनंदन का आयोजन हुआ। कमेटी बनी, चंदा हुआ। अभिनंदन के समय देखा कि कमेटी के सदस्य चंदे की शराब पीकर बेहोश पड़े हैं। एक बार की घटना लेखक सुनाते हैं कि एक शहर में ऐसे एक वयोवृद्ध, मतलब उम्र लायक जिन्हें આપણે કહીએ ને ગુજરાતીમાં વૃદ્ધ થઈ ગયા હોય, ऐसे समाज सेवक थे। उसका अभिनंदन यानी कि सम्मान समारोह उनके लिए आयोजन किया गया था उसका। फिर इन लोगों ने क्या किया, ये जो पेशेवर थे उन लोगों ने चंदा इकट्ठा किया, उनके लिए फंक्शन भी रखा, समारंभ भी रखा। लेकिन क्या हुआ, फिर जो कमेटी के लोग थे, फिर जो पैसे बचे थे ना, उससे सबने शराब ली, सबने शराब पीकर बेहोश पड़े थे। लोगों ने कहा, भाई उठो, उनके अभिनंदन का समय हो गया। तो शराब में डूबे अभिनंदन करता बोले, किस कमबख्त का अभिनंदन, वह नंबर एक का चोर है, भारत सेवक समाज का पैसा खा गया, उसका अभिनंदन हम करेंगे भला? अरे हम तो खुद उसके नाम के चंदे से अपना अभिनंदन कर रहे हैं। हुँ? क्या हुआ, फंक्शन स्टार्ट होने वाला तो उन्होंने खर्चा तो सब कर लिया था, उन कमेटी को पता चल गया कि अभी इतना खर्च हो गया, इतने पैसे बचे हैं, तो उन लोगों ने पहले से ही ये शराब वराब पी के रखी थी और शराब के नशे में वो दूध थे, सब बेहोश हो पड़े थे। किसी ने उनको उठा के बोला कि चलो अभी प्रोग्राम शुरू होने वाला है। तो हम कहते हैं कि शराबी आदमी होता है वो जो कभी कभी सच बोल देता है। तो ये इन लोगों ने अपने दिल की बात नशे में बता दी कि कैसा अभिनंदन किया, वो तो एक नंबर का बदमाश है, ये तो हमने सब ऐसे ही किया था ताकि इस पैसों से हम अपना काम कर सके, अपना खुद का अभिनंदन कर सके। तभी लोगों को पता चला कि ये पूरा ये फ्रॉड चल रहा है, मतलब ये एक एक कमेटी जो बनी है वो ऐसे धंधे चला रहे हैं। यह अभिनंदन मुझे पसंद आया। श्रद्धेय समाज सेवी की उम्र इन लोगों की शुभकामनाओं से बहुत लंबी होगी, पर मैं बात कर रहा था अपने अभिनंदन की। अभिनंदन के उत्साहियों से मैंने पूछा, सिर्फ अभिनंदन पत्र और प्रशंसा दोगे या और कुछ? लेखक ने ये जब घटना देखी तब उनको लगा कि मेरा भी अभिनंदन होने वाला है। हुँ? उनको पसंद आया कि नहीं, ये जो हुआ वो उन्होंने बता तो दिया, चाहे नशे में तो नशे में। हाँ? फिर उन्होंने एक पूछा।
कि एक समाज सेवी को पूछा और ना पहले तो इनको ये लगा कि अच्छा है, चलो उस समाज सेवी की उम्र तो बढ़ गई, कम से कम इन्होंने सच तो बता दिया ऐसे कि इन्होंने गालियाँ भी दी, ये ऐसे हम ऐसे बोलते हैं कि अगर कोई हमारे बारे में बुरा बोलता है तो हमारा अच्छा होता है, ऐसा ये लेखक भी मानते हैं। तो फिर उन्होंने ऐसा सोचा कि मेरी बात मेरा भी अभिनंदन होने वाला है। फिर जो अभिनंदन के लिए उत्साहित थे ना, लेखक का अभिनंदन करने के लिए, उन लोगों को लेखक ने सामने से पूछा कि सिर्फ अभिनंदन पत्र और प्रशंसा दोगे कि या कुछ और भी दोगे? मतलब सिर्फ मेरी तारीफ ही करोगे कि जो मेरे बारे में कुछ गलत है वो भी आप कहोगे? ऐसा लेखक ने उन लोगों से पूछ लिया, क्योंकि जो ये शहर की घटना थी कि शराब पीकर उन्होंने उन्होंने जो गलत काम किए थे वो सब उन्होंने बता दिए। तो इसके लिए लेखक ने खुद का भी सोचा कि मेरे मेरे लिए भी इन्होंने जो फंक्शन किया होगा अरेंजमेंट तो उसमें भी ये लोग यही करने वाले होंगे। तो इसलिए उन्होंने जो लोग थे उनको सामने से ही प्रश्न पूछ लिया कि मेरे सम्मान समारोह में अभी पहले भी मैंने बताया अभिनंदन यानी कि हम जो सम्मान देते हैं, समारंभ करते हैं, छोटा सा फंक्शन करते हैं उनके लिए, तो इसमें क्या यही होने वाला है कि और कुछ भी होगा? वे बोले, क्यों नहीं, हम लोग द्रव्य संग्रह करेंगे और आपको थैली भेंट करेंगे। मतलब द्रव्य संग्रह मतलब जो चीज़ वस्तु आपके लिए मिलेगी, कई लोग ऐसे देंगे कि इनको ये गिफ्ट देना, तो उसका संग्रह करेंगे, फिर हम आपको थैली भेंट करेंगे। मैंने कहा ठीक है, अपना अभिनंदन पत्र मैं खुद लिख लूँगा और छपवा लूँगा, इस झंझट में आप मत पड़िए, आप तो अधिक अधिक से अधिक मेरे नाम से पैसा एकत्र कीजिए, इसमें से पच्चीस प्रतिशत आपका, बाकी मेरा। लेखक उन लोगों को जब पूछा उन लोगों को लेखक ने, तो उन्होंने कहा कि हाँ हम ऐसे गिफ्ट देंगे और फिर आपको पूरे ऐसे बैग में गिफ्ट कर देंगे। लेकिन लेखक ने उनसे कहा कि ठीक है, अपना अभिनंदन पत्र मतलब जो लिखी लिखित में जो हमें सम्मान पत्र मिलता है वो मैं खुद लिख लूँगा। लेखक ने उनको एक स्कीम दी, ऐसे आइडिया दिया आ, कि एक काम करो, आप इस झंझट में ही मत पड़िए कि आप मेरे लिए ये पत्र लिखो, ये करो, मुझे गिफ्ट दो, और आपको तो अधिक आपको तो आपका काम क्या है, मेरे नाम से पैसा इकट्ठा करना, ठीक है। तो एक काम करो, ये मुझे कुछ नहीं चाहिए, गिफ्ट भी नहीं चाहिए, और वो जो सम्मान पत्र है मैं खुद लिख लूँगा, लेकिन मेरे नाम पे जो आप पैसे इकट्ठा करने वाले हो न, उसमें से ट्वेंटी फाइव परसेंट आपके, बाकी सब मेरा। ऐसा लेखक ने उनके सामने स्कीम रखी है ऐसे।
वे बोले, क्यों नहीं, हम लोग द्रव्य संग्रह सॉरी सॉरी वे परेशान हो गए, वे लोग परेशान हो गए, कहने लगे, आप कैसी बात करते हैं, हम आपका अभिनंदन करना चाहते हैं और आप हमारा ही अपमान कर रहे हैं, हम क्या पैसा खा जाएंगे? हुँ? जब लेखक ने उनको ये बात कही तब वो लोग ऐसे अचरज में पड़ गए और बोलने लगे कि परेशान हो गए और कहने लगे कि आप ये कैसी बात कर रहे हो, हम आपका अभिनंदन करना चाहते हैं और आप ही हमारा अपमान कर रहे हो ऐसे, तो हम क्या आपका पैसा खा जाएंगे ऐसा? मैंने कहा नहीं, मैं अपमान नहीं कर रहा हूँ, पर आप इतनी मेहनत करोगे तो मेरा कर्तव्य है कि आपको मेहनताना दूँ, मैं मुफ्त में अभिनंदन नहीं कराना चाहता। लेखक ने आप देखो, हमने ये जब मैंने लेसन स्टार्ट किया तभी आपको बोला कि व्यंग कथा है, यानी कि कटाक्ष, हम किसी को कहीं सुनी कहते हैं ना, हम बोलते हैं ना इन्होंने मुझे ऐसे सुना दिया, तो ये लेखक भी उनको अपने अपने शब्दों में ऐसे कहना चाहते थे। तो उन्होंने क्या किया कि एक काम करो कि लेखक ने कहा कि मैं आपका अपमान करना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप मेरे लिए इतना इतनी मेहनत करोगे और मैं आपके लिए कुछ न करूँ। हुँ? मैं अपना अभिनंदन मुफ्त में करवाना नहीं चाहता हूँ। अगर मेरे मेरे नाम से आपको पैसे मिलते हैं तो उसको मैं आपका मेहनताना समझ के दे दूँगा। उन्होंने, लेखक ने ऐसे लोगों के सामने कटाक्ष किया। नतीजा बुरा हुआ। मेरे अभिनंदन की योजना अभी भी अधर में लटकी है। मेरी जबान ने मेरी थैली काट दी। कुछ लोग फिरका परस्त हो गए। फिरका परस्त हूँ मैं, फिरका परस्त हूँ, फिरका जबान पर आ गया तो निकल जाता है और उससे नुकसान में भुगतता हूँ। फिरका परस्त का मतलब होता है दगा देना या तो चिंतित होना ऐसे। तो फिर क्या हुआ, लेखक ने जब उन लोगों को ऐसा बोला तो नतीजा उसका परिणाम बुरा हुआ और पूरी अभिनंदन की योजना थी वो अभी की अभी उधर ही लटक रही है, मतलब कि उनका फिर कुछ आगे हुआ ही नहीं। लेखक को ऐसा लगा कि मेरी जबान ने ही मेरी थैली काट दी। कुछ लोग ऐसे चिंतित हो गए और लेखक भी फिर ऐसे बोलने चिंतित होने लगे। और दो मतलब होते हैं, चिंतित होना और दगाबाज होना ऐसे। तो वो लोग फिर ऐसे टेंशन में आ गए कि फिरका जबान पर आ गया तो निकल जाता है और उसके नुकसान मैं भुगतता हूँ। मतलब जब वो बात जबान पे आ गई तो लेखक को ऐसे लगता है कि जैसे अभी मैं उसका नुकसान भुगत रहा हूँ।
मैं देखता हूँ कि देश के भाग्य विधाता जन्मदिन पर गले मिलते हैं, गुलदस्ते भेंट करते हैं, माला पहनाते हैं। इन नेताओं को की फोटो छपती है, ये भाग्य विधाता है। मैं इन लोगों के जन्मदिन पर शुभकामनाएँ भेजना चाहता हूँ, पर वह इस तरह की होगी। लेखक क्या कहते हैं कि हमारे भाग्य विधाता जो हमारे देश के हैं, जो हमारे नेता है बड़े बड़े, वो हमारे भाग्य विधाता कहे जाते हैं। सही है ना? वो जैसे डिसीजन लेते वैसे हमारा देश चलता है। तो लेखक कहते हैं कि मैं देखता हूँ कि ऐसे जो है, ऐसे लोग जन्मदिन पर गले मिलते हैं, गुलदस्ते भेंट करते हैं, माला पहनाते हैं, फिर फोटो आती है। हम्म? तो लेखक कहते हैं कि ऐसे भाग्य विधाता के लिए मैं मेरी ओर से कुछ शुभकामना भेजना चाहता हूँ। हाँ, और वो शुभकामना इस तरह की होगी। मैं देखता हूँ देश के भाग्य विधाता जन्मदिन पर गले मिलते हैं, गुलदस्ते भेंट करते हैं। मैं भी इन लोगों के जन्मदिन पर शुभकामनाएँ भेजना चाहता हूँ, पर वह इस तरह की होगी। और वो शुभकामना कैसी है वो हम पढ़ते हैं। आप एक साल और जीवित रहे, बड़ा कमाल किया। इस एक साल में आपने देश की अर्थव्यवस्था को और गिरा दिया। बधाई। भ्रष्टाचार, मुनाफाखोरी, जमाखोरी के बढ़ने का मौका दिया। बधाई हो, आप चिरायु हो। पर मिंसा के डर के मारे मैंने अभी ये शुभकामनाएँ नहीं भेजी है। इनसे क्या कहा जाए कि देशवासी रो रहे हैं और तुम गले मिलकर हंस रहे हो। हाँ, अभी के जो नेता की परिस्थिति है वो लेखक व्यंग करके प्रकट करना चाहते हैं कि देंगे उनको शुभकामना, लेकिन कैसी शुभकामना कि आप एक साल और जीवित रहे, आपने तो बड़ा कमाल किया, देश की पूरी अर्थव्यवस्था गिरा दी, भ्रष्टाचार, मुनाफाखोरी, जमाखोरी, इन सबको बढ़ने का मौका दिया, आप तो चिरायु यानी कि और लंबी आयुष्य हो आपकी। ऐसी शुभकामनाएँ लेखक ऐसे लोगों को देना चाहते थे, पर मिंसा के डर से मैं डर के मारे मैंने अभी ये शुभकामना नहीं भेजी। मिंसा यानी कि अपराध, अपराधी लोगों को नियंत्रण करने का एक कानून है जिसको मिंसा कहा जाता है। हाँ, ऐसे जो अपराधी होते हैं उन पर रोक लगाने के लिए एक कानून बनाया गया है। लेकिन लेखक को ऐसा लगा कि अगर ऐसा कानून है तो मैं ऐसा बोलूँगा और कहूँगा तो वो ठीक नहीं रहेगा, तो फिर वो सिर्फ लिखा इन्होंने, वो नेताओं तक भेज नहीं सके।
इनसे क्या कहा जाए कि देशवासी रो रहे हैं और तुम गले मिलकर हंस रहे हो। ऐसे लोगों को हम कैसे बता सकते हैं कि देशवासी आपकी वजह से रो रहे हैं और आप लोग हंस हंस रहे हो। पर अब मुझे अपना भी ख्याल करना चाहिए। अगले साल दो महीने पहले अखबारों के जरिए वातावरण बनाऊंगा कि फला तारीख को परसाई जी का जन्मदिन है और पूरे देश में हलचल मची है, तब कुछ ढंग का जन्मदिन मनेगा, वरना वही एक गुलदस्ता। लेखक व्यंग करके इसको इसका एंड करते हैं। अंतिम चरण में लेखक कहते हैं कि मैं मैं भी अभी ऐसे करूँगा, मुझे भी ख्याल रखना चाहिए कि अगले साल दो दो महीने पहले ऐसे एडवांस में ही अखबारों में अखबारों के जरिए वातावरण पैदा कर देंगे। जैसे अभी हम आ, कैसे मोबाइल में पता है ना बर्थ डेट होता है coming soon after nine days go to ten days go to, तो लेखक पहले मोबाइल था नहीं, इसलिए लेखक ने सोचा कि मैं ऐसे अखबारों के जरिए ऐसा वातावरण पैदा कर दूंगा और सबको पता चल जाएगा कि अभी तो परसाई जी का जन्मदिन है, पूरे देश में हलचल मच जाएगी, तब कुछ ढंग का जन्मदिन मने मनाएंगे सब, वरना तो यही एक गुलदस्ता ही मुझे मिलेगा। तो स्टूडेंट्स, ये एक जन्मदिन का तो एक जरिया ही कहा है हमें सर ने। ऐसे तो कई कई काम होते हैं जिसमें लोग उस मुनाफा करने के लिए कुछ न कुछ काम करते रहते हैं। सोचो ये तो हमने सिर्फ एक एक पॉइंट देखा है, ऐसे कितने सारे पॉइंट होते हैं। जैसे अभी हम हमारे यहाँ पे कच्छ में चल रहा धोरड़ो सब जाते हैं, रणोत्सव होता है, उसमें मोदी आते हैं, कोई भी गेस्ट आता है, हाँ कोई भी सेलिब्रिटी आता है तो उसके welcome के लिए कितना खर्चा बताया जाता है, कितना खर्चा, लेकिन उसमें जितना होता है उतना करते हैं, बाकी सब मिल बांट के खा लेते हैं, हम भी यही जानते हैं। तो ये है हमारे देश की परिस्थिति जिस पर ये हरिशंकर परसाई जी यानी कि लेखक ने कटाक्ष किया है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये लेसन यहाँ पे पूरा होता है। अस्तु।